जय हिंद। Today Exam Classes में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज की इस क्लास में हम Rajasthan GK और राजस्थान करंट अफेयर्स के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर देखने वाले हैं, जो आपके राजस्थान पशु परिचर, junior accountant, RPSC second grade और संगणक और पुलिस कांस्टेबल जैसे एग्जाम के लिए काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हैं। अगर आप भी इनमें से किसी कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और इन सभी राजस्थान के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर को जरूर याद करें। और दोस्तों इस वीडियो में हमेशा की तरह एक क्वेश्चन अभ्यास के तौर पर आपसे भी पूछेंगे, जिसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना है, इसलिए इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें। तो चलिए देखते हैं आज के इस क्लास का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, तमिलनाडु में आयोजित खेलो इंडिया यूथ गेम्स के छठे संस्करण में राजस्थान पदक तालिका में कौन से स्थान पर रहा है? तो दोस्तों राजस्थान है जो इस बार खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 में पदक तालिका में सैंतालीस पदकों के साथ पांचवें स्थान पर रहा था। और इन सैंतालीस पदकों में राजस्थान ने इस बार तेरह स्वर्ण पदक और सत्रह रजत पदक और सत्रह ही कांस्य पदक जीते हैं, जिसके चलते राजस्थान खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 में सैंतालीस पदकों के साथ पांचवें स्थान पर रहा था। पहले स्थान पर महाराष्ट्र राज्य और दूसरे स्थान पर हरियाणा राज्य रहा था। और इस बार खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 का आयोजन है वो तमिलनाडु के चार शहरों में 19 जनवरी से लेकर 31 जनवरी तक इसका आयोजन है वो किया गया था। और 2024 में खेलो इंडिया यूथ गेम्स का छठा संस्करण है वो आयोजित किया गया था। अगला दूसरा क्वेश्चन है, किस ग्रंथकार ने अपना ग्रंथ का नाम बीकानेर महाराजा अनूप सिंह के नाम पर रखा था? तो ग्रंथकार भाव भट्ट था, जिन्होंने अपने ग्रंथ का नाम बीकानेर महाराजा अनूप सिंह के नाम पर रखा था। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, भवाई नृत्य किस संभाग में बसने वाली भवाई जाति का एक प्रमुख नृत्य है? तो भवाई नृत्य है जो राजस्थान के उदयपुर संभाग में बसने वाली भवाई जाति का एक प्रमुख नृत्य है। और रूप सिंह शेखावत, अस्मिता काला, दयाराम, तारा शर्मा आदि हैं जो भवाई नृत्य के प्रमुख कलाकार हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है जो काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वर्तमान में राजस्थान लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? तो वर्तमान में राजस्थान लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष हैं वो संजय कुमार श्रोत्रिय हैं। और राजस्थान लोक सेवा आयोग की जो स्थापना है वो 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनपचास को की गई थी। कब की गई थी? 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनपचास को। और प्रथम अध्यक्ष है वो राजस्थान लोक आयोग के एस के घोष थे और वर्तमान में संजय कुमार श्रोत्रिय हैं, जिनका कार्यकाल छः वर्ष का होता है या फिर अधिकतम बासठ वर्ष की उम्र तक उनका कार्यकाल होता है, जिसमें एक अध्यक्ष और सात अन्य सदस्य होते हैं। वहीं राजस्थान मानवाधिकार आयोग की स्थापना है वो 18 जनवरी उन्नीस को हुई थी, जिनके प्रथम अध्यक्ष कांता भटनागर थे और वर्तमान में अध्यक्ष हैं वो राजस्थान मानवाधिकार के गोपाल कृष्ण व्यास हैं, जिनका कार्यकाल तीन वर्ष के लिए या फिर सत्तर वर्ष की उम्र तक इनका कार्यकाल होता है, जिसमें एक अध्यक्ष और दो सदस्य होते हैं। वहीं राजस्थान लोकायुक्त की बात करें तो राजस्थान लोकायुक्त की स्थापना है वो तीन फरवरी उन्नीस सौ तिहत्तर को की गई थी, जिनके प्रथम अध्यक्ष I D दुआ थे और वर्तमान में राजस्थान लोकायुक्त हैं वो प्रताप कृष्ण लोरा हैं, जिनका कार्यकाल भी पाँच वर्ष और या फिर पैंसठ वर्ष की उम्र तक होता है, जिनका एक ही अध्यक्ष ही होता है। और राजस्थान निर्वाचन आयोग की स्थापना है वो एक जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को हुई थी, जिनके प्रथम अध्यक्ष अमर सिंह राठौड़ थे और वर्तमान में राजस्थान निर्वाचन आयोग के अध्यक्ष है वो मधुकर गुप्ता हैं, जिनका कार्यकाल पाँच वर्ष या फिर पैंसठ वर्ष की उम्र तक ही होता है, जिसमें एक सदस्यीय आयोग होता है। और राजस्थान सूचना आयोग की स्थापना है वो 18 अप्रैल 2006 को की गई थी, जिनके प्रथम अध्यक्ष एम डी कोरानी थे और वर्तमान अध्यक्ष हैं वो राजस्थान सूचना आयोग के डी बी गुप्ता हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कहां पर सेंटर ऑफ एक्सीलेंसी मिलेट्स यानी बाजरा की स्थापना की जा रही है? तो जोधपुर कृषि विश्वविद्यालय है जहां पर सेंटर ऑफ एक्सीलेंसी मिलेट्स की स्थापना है वो की जा रही है। और इस सेंटर ऑफ एक्सीलेंसी मिलेट्स की स्थापना है वो पाँच करोड़ रुपए की लागत से इसकी स्थापना है वो की जा रही है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान पवन एवं हाइब्रिड ऊर्जा नीति निम्न में से किस वर्ष से जारी की गई है? तो राजस्थान में पवन एवं हाइब्रिड ऊर्जा नीति है वो 18 दिसंबर साल 2019 को जारी की गई थी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीबी जरीना का मकबरा कहाँ स्थित है? तो बीबी जरीना का मकबरा है वो राजस्थान के धौलपुर जिले में स्थित है और इस बीबी जरीना के मकबरे का निर्माण है वो मुगल बादशाह आजम शाह हैं, जिन्होंने अपनी माँ दिलरस बानो की याद में सत्रहवीं शताब्दी में इस बीबी जरीना के मकबरे का निर्माण करवाया था, जो राजस्थान में आगरा के ताजमहल के आकार में बनाया गया एक मकबरा है, जो धौलपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, झुंझुनू जिले का मांडवा कस्बा पर्यटकों के लिए आकर्षण केंद्र है जो प्रसिद्ध है। तो आपको बता दें कि मांडवा कस्बा है जो चित्रित हवेलियां एवं भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध है, जो झुंझुनू जिले में पर्यटकों के लिए एक आकर्षण केंद्र है।
अगला क्वेश्चन है, शेखावाटी क्षेत्र की कला संपदा के संरक्षण हेतु 28 जून 2006 को राजकीय संग्रहालय की स्थापना कहाँ की गई है? तो शेखावाटी क्षेत्र की कला संपदा के संरक्षण के लिए 28 जून 2006 को सीकर जिले में राजकीय संग्रहालय की स्थापना है वो की गई है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का वह शहर जिसे सिंधु घाटी सभ्यता समकालीन शहर जैसा बसाया गया है। तो राजस्थान का जयपुर शहर है जिसे सिंधु घाटी सभ्यता समकालीन शहर जैसा बसाया गया है, क्योंकि जयपुर शहर में ही सिंधु घाटी सभ्यता की तरह सड़कें हैं जो एक दूसरे को समकोण पर काटती हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन है, पक्षी गांव के नाम से प्रसिद्ध मैनार गांव राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो पक्षी गांव के नाम से प्रसिद्ध मैनार गांव है जो राजस्थान के उदयपुर जिले में स्थित है। मैनार गांव का मैनार गांव की ब्रह्मा झील और दंद झील हैं जो बड़ी संख्या में प्रवासी पक्षियों की मेजबानी करती हैं, जिसके चलते मैनार गांव है वो पक्षी गांव के नाम से जाना जाता है और ये मैनार गांव राजस्थान के उदयपुर जिले में स्थित हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार ने 1 अप्रैल 2020 को किसकी सहायता से अटल भूजल स्कीम लागू की है? तो भारत सरकार ने 1 अप्रैल 2020 को विश्व बैंक की सहायता से अटल भूजल स्कीम लागू की है। और अटल भूजल स्कीम है वो भारत के सात राज्य हरियाणा, गुजरात, कर्नाटक, महाराष्ट्र, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश राज्यों में भूजल के गिरते स्तर को रोकने के लिए इस अटल भूजल स्कीम को लागू किया था। कब? 1 अप्रैल 2020 को विश्व बैंक की सहायता से। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, बाडोली जो कोटा जिले में शिव मंदिर स्थित है जिसका निर्माण किसने करवाया है? तो बाडोली को के शिव मंदिर का निर्माण है वो मिहिर कुल ने करवाया था और बाडोली का शिव मंदिर है वो राजस्थान के कोटा जिले में स्थित है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, वर्तमान राजस्थान सरकार में कला, साहित्य, संस्कृति और पुरातत्व मंत्री कौन हैं? तो वर्तमान राजस्थान सरकार में दिया कुमारी हैं जो कला, साहित्य, संस्कृति और पुरातत्व मंत्री के साथ साथ राजस्थान की उप मुख्यमंत्री भी हैं। वहीं और उप मुख्यमंत्री के तौर पर प्रेमचंद बैरवा को भी नियुक्त किया गया है। यानी दिया कुमारी और प्रेमचंद बैरवा हैं वो दोनों राजस्थान के उप मुख्यमंत्री के तौर पर नियुक्त हैं। वहीं मदन दिलावर हैं वो राजस्थान के नए शिक्षा मंत्री हैं। और जोगाराम पटेल किस मंत्री के पद पर हैं वो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए।
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, बैली कृष्ण रुक्मणी के रचयिता पृथ्वीराज राठौर किस शासक के दरबारी कवि थे? तो बैली कृष्ण रुक्मणी के रचयिता पृथ्वीराज राठौर हैं वो अकबर शासक के दरबारी कवि थे। अगला क्वेश्चन है, ताड़ना व मोर बंदिया विवाह निम्न में से किस जनजाति में प्रचलित है? ताड़ना और मोर बंदिया विवाह है वो सहरिया सॉरी गरासिया जनजाति में प्रचलित एक विवाह है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में राजस्थान सरकार ने मुख्य सचिव उषा शर्मा की जगह 1 जनवरी 2024 को किसे प्रदेश का मुख्य सचिव नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में राजस्थान सरकार ने उषा शर्मा की जगह 1 जनवरी 2024 को राजस्थान का नया मुख्य सचिव है वो सुधांश पंत को नियुक्त किया गया है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान की कौन सी आईपीएस ऑफिसर सीआईएसएफ महानिदेशक की कमान संभालने वाली पहली महिला अधिकारी बन गई हैं? तो राजस्थान की आईपीएस ऑफिसर नीना सिंह हैं जो सीआईएसएफ महानिदेशक की कमान संभालने वाली पहली महिला अधिकारी बनी हैं। कौन? IPS Neena Singh. Next question है, ऊपरमाल पंच बोर्ड संगठन की स्थापना किस वर्ष की गई है? तो ऊपरमाल पंच बोर्ड संगठन की स्थापना है वो साल 1917 में विजय सिंह पथिक द्वारा इसकी स्थापना की गई है। किसके द्वारा? विजय सिंह पथिक के द्वारा ऊपरमाल पंच बोर्ड संगठन की स्थापना साल 1917 में की गई थी। अगला क्वेश्चन है, सोलहवीं विधानसभा के लिए चुने गए विधानसभा अध्यक्ष वासुदेव देवनानी कौन से स्पीकर हैं? तो वर्तमान में सोलहवीं राजस्थान विधानसभा के लिए चुने गए विधानसभा अध्यक्ष वासुदेव देवनानी हैं वो उन्नीसवें विधानसभा स्पीकर हैं। अगला क्वेश्चन है, बटबड पक्षी जिसे स्थानीय भाषा में रेत का तितर कहते हैं वो किस अभ्यारण्य में पाए जाते हैं? तो राजस्थान के गजनेर अभ्यारण्य में बटबड पक्षी जिसे स्थानीय भाषा में रेत का तितर कहते हैं वो पाए जाते हैं। किस अभ्यारण्य में? गजनेर अभ्यारण्य जो राजस्थान के बीकानेर जिले में स्थित हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, आरएसआईसी यानी राजस्थान लघु निगम लिमिटेड को किस वर्ष पब्लिक लिमिटेड कंपनी का दर्जा दिया गया है? तो साल 1975 में आरएसआईसी यानी राजस्थान लघु निगम लिमिटेड को पब्लिक लिमिटेड कंपनी का दर्जा है वो दिया गया था।
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, आमेर जयपुर में 1 से 5 फरवरी 2024 को जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल के किस संस्करण का आयोजन किया गया है? तो हाल ही में आमेर के जयपुर में 1 से 5 फरवरी 2024 को जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल के 17वें संस्करण का आयोजन है वो किया गया था। कब से कब तक? 1 फरवरी से लेकर 5 फरवरी 2024 तक। कहाँ पर? जयपुर के आमेर में। और इस बार जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल का आयोजन है वो 17वें संस्करण का आयोजन किया गया है। पहले संस्करण का आयोजन है वो साल 2006 में किया गया था। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सबसे उम्रदराज का रिकॉर्ड कायम करने वाली बागिन एस टी टू की मौत किस अभ्यारण्य में हुई है? तो हाल ही में सबसे उम्रदराज का रिकॉर्ड कायम करने वाली बागिन एस टी टू है जिसकी मौत सरिस्का अभ्यारण्य में हो गई है, जो सबसे उम्रदराज बागिन थी। और इस बागिन की जो उम्र थी वो 19 वर्ष 4 महीने की उम्र थी। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की घुड़सवारी खिलाड़ी दिव्यकृति सिंह को हाल ही में किस पुरस्कार से नवाजा गया है? तो राजस्थान की घुड़सवारी खिलाड़ी दिव्यकृति सिंह है जिनको हाल ही में 9 जनवरी 2024 को राष्ट्रपति के द्वारा अर्जुन पुरस्कार से नवाजा गया है। वहीं दिव्यकृति सिंह की कोच महावीर प्रसाद सैनी है जिनको द्रोणाचार्य पुरस्कार से नवाजा गया है। क्या नाम है कोच का? महावीर प्रसाद महावीर प्रसाद सैनी, जिनको राष्ट्रपति के द्वारा द्रोणाचार्य पुरस्कार से नवाजा गया है। और दिव्यकृति सिंह को अर्जुन पुरस्कार से 9 जनवरी 2024 को भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा नवाजा गया है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है जिसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना है। तो आज का अभ्यास क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री की नियुक्ति भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत होती है? यानी मुख्यमंत्री की जो नियुक्ति की, की जाती है वो भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के तहत की जाती है? ऑप्शन है अनुच्छेद एक सौ चौंसठ, ऑप्शन दूसरा है अनुच्छेद एक सौ चौपन, अनुच्छेद एक सौ तिरपन या अनुच्छेद एक सौ तिरसठ। इन चारों में से कौन से अनुच्छेद के तहत मुख्यमंत्री की नियुक्ति की जाती है वो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए। नेक्स्ट अगला अंतिम क्वेश्चन है, राजस्थान में जीण माता का मंदिर कहाँ स्थित है? तो राजस्थान में जीण माता का मंदिर है वो रेवासा सीकर जिले में स्थित है। तो दोस्तों ये थे राजस्थान जीके और राजस्थान करंट अफेयर सहित कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर जो आपके राजस्थान के पशु परिचर, junior accountant, RPSC second grade, police constable, संगणक जैसे एग्जाम के लिए काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हैं। उम्मीद करता हूँ सभी क्वेश्चन आपको अच्छे से याद हो गए होंगे। अगर याद हो गए तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पर पहली बार है तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। और दोस्तों इन सभी क्वेश्चनों का पीडीएफ है वो आप हमारे Telegram ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको हमारी इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप इन सभी क्वेश्चनों का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों हम मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।